नेटो का बड़ा विकल्ब खड़ा करने की तैयारी में है पूतिन इस वक्की बड़ी खबर ब्रिक्स में अब साउधी अरब तुर्की और इजिप्ट भी शामिल किया जाएंगे तीनों देश अगले साल ब्रिक्स की सदस्ता के लिए करेंगे आवेदन अरजिंटीना और इरान कर चुके हैं ब्रिक्स के लिए आवेदन ब्रिक्स का विस्तार नेटो के अल्टरनेट के तौर पर होगा यानि पूतिन की सोच है नेटो के खिलाफ नया मोर्चा तैयार करने की और ये कौड से भी बड़ा है क्या होगा ये नया मोर्चा जरा ध्यान से देखें पूतिन की सोच क्या है नेटो के खिलाफ मन नया मोर्चा ब्रिक्स रूस के प्रेसिडंट पूतिन ने नेटो के विकल्प के तैयार करना शुरू कर दिया नेटों का विकल्प ध्यान से देखें तीन और देश ब्रिक्स में शामिल होने की तैयारी कर रहे है ब्रिक्स फोरम की प्रेसिडंट ने ये कहा है अगले साल साउधी अरब, तुर्की और एजिप्ट ब्रिक्स की सदस्ता के लिए अपलाई कर सकते हैं तीनों देशों को सदस्ता के लिए प्रोसेश शुरू हो चुका है ब्रिक्स फोरम की प्रेसिडंट ने कहा है इसे पहले जून में ही इरान और और अजंटीना भी ब्रिक्स में शामिल होने का अवेदन कर चुके हैं ब्रिक्स की तरफ से कहा गया है कि पश्चमी देश एशिया और आफ्रिका से मुकाबला नहीं कर पा रहे हैं ब्रिक्स नेशन में दुनिया की करीब 40% आबादी और एक चौथाई GDP कवर होती है